हाय फ्रेंड्स, सौम्या किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बता रही हूँ खोपरा पेटिस। ये आलू के खोपरा पेटिस बनाए हैं हमने। ये देखिए बहुत बढ़िया बने हैं। ये खाने में इतने स्वादिष्ट लगते हैं ना कि आप इसको चाहे जब बनाना चाहेंगे। ये देखिए, जिसे नारियल पसंद हो उन्हें तो ये ज़रूर पसंद आएंगे। ये देखिए, मैं तोड़ के बता रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी। इसे आप टमाटर केचप, इमली की चाट या नारियल की चटनी के साथ खाएं, बहुत टेस्टी लगेंगे। बहुत स्वादिष्ट लगते हैं और झटपट भी बन जाते हैं, ज़्यादा समय भी नहीं लगता। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए चार आलू। चार उबले हुए आलू ले लिए हैं हमने। ये थोड़े छोटे साइज के लिए हैं और इनको हम मैश कर ले रहे हैं। ये उबले हुए आलू को हम अच्छे से मैश कर लेंगे तरीके से। ये देखिए, मैं हाथ से अच्छे से मैश कर रही हूँ, इसमें गुठलियाँ ना रहे, अच्छे से दबा दबा के अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए आप, आलू को अच्छे से मैश कर लिया है हमने। अब इसमें डाल देते हैं हम कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालेंगे हम, एक बड़ी चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। दो चम्मच भी आप लगातार डाल सकते हैं, लेकिन हम इसको पहले मिक्स करेंगे, फिर ज़रूरत पड़ने पे डालेंगे। नमक डाल देते हैं हाफ टेबल स्पून। इसको हम मैश करेंगे। मैश करने से पहले हम इसमें मसाला भरने की तैयारी कर लेते हैं। मसाला भरने के लिए इसमें एक कटोरे में मैं ले रही हूँ दो बड़ी चम्मच नारियल। ये पिसा हुआ बारीक नारियल ले रही हूँ। हरी मिर्च डाल देते हैं दो तीन बारीक कटी, और थोड़ी सी किशमिश डाल देते हैं, दस बारह किशमिश डाल दी है हमने। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं धुला हुआ। ये हरा धनिया डाल लिया है हमने और स्पून से इसको मिला लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं अच्छे से, सभी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। ये भरावन के लिए हमारा मसाला तैयार हो गया है बढ़िया। अब जो आलू में हमने कॉर्नफ्लोर डाल के रखा है, नमक डाल के, इसको हम मिला लेते हैं, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसको मैश करके एक डो टाइप का तैयार कर लेंगे हम। थोड़ा सा नरम सॉफ्ट लगता है तो इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और मिला लें। ये हल्का सा सॉफ्ट लग रहा है, इसमें हाफ चम्मच कॉर्नफ्लोर और डाल देते हैं। हमारे चैनल में मोर का वेट मार्क दिया रहता है, आप इसे सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और बेल आइकन तो ज़रूर दबाएं। ये कॉर्नफ्लोर मिला लिया है हमने और इसका डो तैयार कर लेते हैं अच्छे से। ये बढ़िया डो तैयार कर लिया है। अब हाथों को थोड़ा सा गीला करेंगे। एक कटोरे में मैं पानी ले ले रही हूँ, पानी में हाथ थोड़ा सा गीला कर लेंगे हम। ये देखिए इस तरीके से, और फिर गोल गोल बॉल्स जैसे बना के रख लेंगे। कुछ बॉल्स ऐसे बना के रख लें।
अब हाथों को थोड़ा सा गीला कर लेंगे और बॉल्स को थोड़ा सा गोल चपटा करके ये इस तरीके से फैला लेंगे, बड़ा सा कर लेंगे और ये मसाला इसमें भरेंगे। ये मसाला तैयार करके रखा था ना हमने भरने के लिए, और फिर गोल कर देंगे इस तरीके से। फिर से वही प्रोसेस करेंगे, हाथ गीला कर लें और चपटा कर लें अच्छे से आलू की गोल लोई को, और उसके अंदर मसाला भरें और इस तरीके से अच्छे से पैक कर दें। ये देखिए बढ़िया गोल गोल पैटिस तैयार हो जा रहे हैं ना हमारे। ये देखिए बहुत आसान है और खूब आसानी से हो जाते हैं। ये देखिए बढ़िया मसाला भर लिया हमने और इसको पैक कर लिया। पानी लगाने की आवश्यकता नहीं है उसमें, सिर्फ हाथ हल्का सा गीला करके रखें ताकि हाथों में आलू चिपके नहीं, और बहुत बढ़िया तरीके से सेट हो जाता है। इस तरीके से बना लें आप, पैटिस तैयार करके रख लें। ये फोर पैटिस बना के तैयार कर लिए हैं। आप कढ़ाई के पास चलते हैं, कढ़ाई गर्म होने पे इनको डाल देंगे। कढ़ाई अच्छी गर्म रहे तभी इसमें डालें। ये देखिए कढ़ाई हमने गर्म कर ली थी और इसमें डालते जा रहे हैं। ये चारों पैटिस हमने इसमें डाल दिए हैं। ये देखिए ये पैटिस हमारे सिक रहे हैं। हम इनको तेज़ आंच में ही सेक रहे हैं, पर बहुत ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करें, नॉर्मल रखें। ये देखिए बढ़िया पैटिस सिक रहे हैं ना हमारे। इनको अच्छा सुनहरा होते तक सेक लेंगे। बढ़िया इनका कलर चेंज हो जाता है, सुनहरे से हो जाते हैं। फिर इनको निकाल लें। ये देखिए सिकते सिकते बढ़िया इनका कलर चेंज होने लगा है। ये हमारे पैटिस का कलर अच्छा सुनहरा सा हो गया है ना। अब इनको हम निकाल लेते हैं। ये निकाल लिए हमने चारों पैटिस और पैटिस हम इसमें डाल देते हैं और सिकने देंगे। ये देखिए ये हमारे कम से कम आठ पैटिस इसमें बने हैं। चार पैटिस हम पहले सेक चुके हैं, चार पैटिस और ये सिक जा रहे हैं हमारे। आप देखिए कितनी आसानी से इनको अल्टी पल्टी भी कर पा रहे हैं और बढ़िया सिक जा रहे हैं, चिपकते भी नहीं हैं। बढ़िया कलर चेंज हो गया है, निकाल लेते हैं हम। तैयार हो गए हैं हमारे खोपरा पेटिस, बने हैं ना बढ़िया, बहुत अच्छे। ये देखिए कितने अच्छे गोल गोल पेटिस बने हैं। ये देखिए आप कितने बढ़िया बने हैं। मैं इसे तोड़ के बताती हूँ। ये देखिए कितने सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं, बढ़िया बने हैं ना। इसे आप टमाटर केचप, इमली की चाट के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो बनाएं हमारे तरीके से खोपरा पेटिस घर पर और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करें। हमें कमेंट करके बताएं कैसे लगे आपको, और हमारे सौम्य चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स।